नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
सीएम नीतीश कुमार और पूर्व सीएम जीतन राम मांझी के बीच का विवाद थम नहीं रहा है। शुक्रवार को विधानसभा गेट पर धरने पर बैठे पूर्व सीएम जीतन राम मांझी ने कहा कि नीतीश कुमार के खाने में कोई विषैला पदार्थ मिला रहा है। उन्हें गद्दी से हटाने के लिए किसी और को सीएम बनाने के लिए एक बड़ी साजिश रची जा रही है। उन्होंने कहा, इसके कारण ही वह इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। कभी विधानसभा में महिलाओं पर विवादित टिप्पणी देते हैं तो कभी मंत्री अशोक चौधरी के पिता को श्रद्धांजलि देने की बजाय जिंदा मंत्री पर ही फूल चढ़ाने लगते हैं। गुरुवार 9 नवंबर को विधानसभा में नीतीश कुमार ने जीतन राम मांझी को लेकर बयान दिया था, जिसमें उन्होंने कहा कि मेरी मूर्खता के कारण मांझी सीएम बने। इसके खिलाफ पूर्व सीएम आज विधानसभा में धरना दे रहे हैं। बीजेपी भी उनके साथ है। विपक्ष ने इसे दलित नेता का अपमान बताया। बीजेपी ने मांझी के आरोपों को उच्च स्तरीय जांच की मांग की है। नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा ने कहा कि मुख्यमंत्री के खिलाफ बड़ी साजिश हो रही है। जो उनके दल के लोग हैं, गठबंधन के लोग उनके खिलाफ साजिश कर सकते हैं। बिहार जैसे बड़े राज्य के लिए मांझी ने बड़ा खुलासा किया है। हम प्रमुख मांझी ने आरोप लगाया, राजद विधायक जो लड्डू उन्हें देने आए थे उसमें भी जहर मिलाया गया था। जहर मिला लड्डू उन्हें खिलाना चाहते थे। दरअसल कल पास हुए आरक्षण संशोधन विधेयक को लेकर सदन स्थगित होने के बाद राजद विधायक लड्डू लेकर आए थे। भाजपा विधायक ने लड्डू से भरा डिब्बा फेंक दिया। इस पर विवाद हो गया।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।